आज हम पढ़ेंगे Automobile Industry. Automobile provides vehicles for quick transport of good services and passengers. तो ऑटोमोबाइल्स का मतलब है गाड़ियाँ, चाहे वो बसें हों, चाहे वो कारें हों, चाहे वो ट्रक हों। गुड्स को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाना हो, सेवाएँ पहुँचानी हो या फिर सफ़र करना हो, तो उसको ये जो गाड़ियाँ हैं वो का अंजाम देती हैं। उसमें trucks, buses, cars, motorcycle, scooters, three wheelers and multi utility vehicles are manufactured in India at various centres. तो अलग अलग केंद्रों में ट्रक, बसें, कारें, motorcycle, scooter, three wheeler, scooty, multi utility vehicles जो कई काम करती हैं ऐसी व्हीकल्स, तो वो भारत में अलग अलग केंद्रों में अलग अलग जगह पर वो तैयार की जाती हैं, मैन्युफैक्चर की जाती हैं। After the liberalisation the coming in the in of new contemporary models stimulated the demand for vehicles in the market, which led to the healthy growth of the industry, including passenger cars, two and three wheelers. तो भारत में लिबरलाइजेशन के आने के बाद बहुत सी फॉरेन की कंपनियां और भारत की कंपनियां जो है उन्होंने ऐसे मॉडल गाड़ियों के अलग अलग मॉडल जिस पर टीवी की, अब टीवी में जिसकी बहुत सारी एड्स आती हैं, तो उन्होंने इस डिमांड जो व्हीकल्स की है उसको स्टिमुलेट कर दिया है, कि मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। मार्केट में व्हीकल्स की डिमांड बहुत ज़्यादा आ गई है, which led to the healthy growth of industry. तो इसमें passenger cars, two wheeler, three wheeler सभी की जो इंडस्ट्री है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। The industry has experienced a quantum jump in less than fifteen years. तो पंद्रह साल में इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया है। Foreign direct investment brought in new technology. तो जो बाहर के विदेश से जो डायरेक्टली पैसे भारत में इन्वेस्ट होते हैं उससे नई टेक्नोलॉजी आ गई है। And align the industry with global development. उससे के साथ हमारा देश जो है वो विश्व के स्तर पर विकास कर रहा है। At present there are fifty manufact fifteen manufacturers of passenger cars. तो भारत में पंद्रह ऐसे बड़े कारखाने हैं यहाँ पर पैसेंजर कार्स बनती हैं एंड मल्टी यूटिलिटी व्हीकल्स बनती हैं। Nine of the commercial vehicles. तो ऐसे जो कमर्शियल व्हीकल जो बाज़ार में मतलब लोगों को ढोने के लिए या पैसा लेके ढोने के लिए वो काम करते हैं। जो दूसरे पैसेंजर कार्स हैं वो पर्सनल लोग अपने लिए ले लेते हैं या लोगों को जनता की सेवा के लिए करते हैं। Fourteen of the two and three wheelers. तो चौदह ऐसे बड़े कारखाने हैं जहाँ पर टू व्हीलर और थ्री व्हीलर बनते हैं।
The industry is located around Delhi. तो ये सारी इंडस्ट्री जो है दिल्ली, गुड़गांव, मुंबई के पास में पुणे, चेन्नई, कलकत्ता, लखनऊ, इंदौर, हैदराबाद, जमशेदपुर एंड बेंगलुरु, ये सारे शहरों में, शहरों के पास पास में जो इंडस्ट्री एरिया है, फोकल पॉइंट्स हैं, वहाँ पर ये सारी इंडस्ट्री है जो चल रही है। आगे है information technology and electron electronics industry. ये नया शोबा है, नया एक तक, मतलब विभाग है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में टेलीफोन वगैरह आता है, मोबाइल का आता है, या इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री आती है जिसमें बहुत सारा सामान बनता है। The electronics industry covers a wide range of products from transistor sets to television. तो पहले छोटे ट्रांजिस्टर होते थे, टेलीविज़न होते थे, छोटे ब्लैक एंड वाइट टेलीविज़न होते थे, फिर कलर टीवी आ गए, फिर ये दूसरे बड़ी स्क्रीन वाले बिना पिक्चर ट्यूब के वो वाले टीवी आ गए। तो उसमें ना सिर्फ आम लोगों के यूज़ के लिए या सेलुलर टेलीकॉम जो मोबाइल फ़ोन्स के बारे में कह रहा है, टेलीफोन जो होते हैं वो ए, जो लैंडलाइन वाले होते हैं, जहाँ फिर पेजर्स पहले बहुत छोटे, इतने छोटे छोटे पेजर होते थे जिस पर सिर्फ मैसेज भेज सकते थे, वो आज से बीस साल पहले थे। टेलीफोन एक्सचेंज यहाँ पर जो लैंडलाइन के साथ जुड़कर हम टेलीफोन कर सकते हैं। रडार्स फौज में और बाहर के दूसरे प्राइवेटली नहीं होते, तो रडार जो होते हैं वो डिफेंस में यूज़ होते हैं। कंप्यूटर्स बहुत वास्ट इसका एरिया है। And many other equipments required by the telecommunication industry. तो उसमें सेटअप बॉक्स है वगैरह, ऐसे जो बहुत सारा ऐसा सामान है जो कि टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री को चाहिए। जैसे जो टावर होते हैं, अलग अलग टावर, मोबाइल टावर्स होते हैं, वहाँ पर बहुत सारा सामान लगता है। वो सारा इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री अलग अलग देशों में, भारत में भी है। तो बेंगलोर इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल का एक मतलब मेन सेंटर बन गया है। यहाँ पर ये सारी इलेक्ट्रॉनिक्स की या कंप्यूटर की ये बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर मैन्युफैक्चर होती हैं, सारी इंडस्ट्री वहीं पर है। Other important centres for electronic goods are Mumbai, Delhi, Hyderabad, Pune, Chennai, Calcutta, Lucknow and Coimbatore. ये बाकी शहर हैं भारत के जो अलग अलग शहर हैं, वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स जो हैं वो तैयार होती हैं। By 2011 S T P I software technology parks of India have come up across 46 locations at different centres of India. तो भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स बनाने वाले कम से कम 46 ऐसे लोकेशन हैं, यहाँ पर ये सारा काम होता है। However the major industry concentration is at Bangalore, Noida, Mumbai, Chennai, Hyderabad and Pune. तो बड़े बड़े जो शहर हैं यहाँ पर मेन जो यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स का जितना भी काम है वो सारा इन्हीं शहरों से होता है। A major impact of this industry has been on एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, तो इससे बहुत सारा रोज़गार पैदा होता है। बहुत सारे जो युवा लोग हैं यहाँ पर काम करते हैं, उनको दिन रात भी काम करना पड़ता है, तो आवासीय मुश्किलें तो उनको आती हैं, लेकिन रोज़गार वहाँ पर बहुत है। It is encouraging to know that thirty percent of the people employed in the sector are women. तो तीस प्रतिशत जो यहाँ पर काम के लिए लगाए गए जो लोग हैं वो लड़कियाँ हैं, औरतें हैं। <clears throat> This industry has been a major foreign exchange earner. तो वो सारा इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान जहाँ इसका कंप्यूटर का जो सामान जो है, सॉफ्टवेयर जो है, यानी उसमें जो हम बनाते हैं तो हम बाहर के देशों में उसका एक्सपोर्ट होता है, उसके, उससे हमें फॉरेन एक्सचेंज प्राप्त होती है। In the last two or three years because of its fast growing business processes outsourcing sector. और आउटसोर्सिंग का मतलब हमें बाहर के लोगों को, जो विदेश में जो लोग हैं, यहाँ के लोग जो हैं, उनको कंप्यूटर ऑपरेटर और सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए वहाँ पर आउटसोर्सिंग के लिए जाते हैं। वो आउटसोर्सिंग का मतलब होता है कोई दूसरी कंपनी हमें हायर करे तो वो बाहर से जो लोग काम के लिए किसी कंपनी में जाते हैं तो उसको आउटसोर्सिंग कहते हैं। The continuing growth in the hardware and software is the key to the success of IT industry in India. तो इसमें आपको समझना होगा हार्डवेयर क्या है और सॉफ्टवेयर क्या है। हार्डवेयर का मतलब है कोई भी हमने कंप्यूटर बनाना है तो उसके अंदर जो पार्ट्स लगते हैं, उसके अंदर जो सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, उसके अंदर यूपीएस अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, कीबोर्ड है, अलग-अलग जो सामान है जो दिखता है सामने जिसको टच कर सकते हैं वो हार्डवेयर है। और उसके अंदर भी कंप्यूटर को चलाते समय जो प्रोग्रामिंग होती है, जैसे मोबाइल में जो प्रोग्राम होती है, प्रोग्राम होते हैं उसको सॉफ्टवेयर कहते हैं। तो वो दोनों जो हैं इसकी जो ग्रोथ है कंटिन्यूइंग चल रही है, जिस जो कि आईटी इंडस्ट्री की सफलता के लिए वो बहुत बड़ा योगदान है इनका। तो जैसे cable manufacturing facilities at H C L Rupnarayanpur West Bengal में केबल इंडस्ट्री का जो बड़े बड़े रोल्स हैं, यहाँ पर केबल्स बनती हैं जो ज़मीन के नीचे बिछाई जाती हैं पावर सप्लाई के लिए और टेलीकम्युनिकेशन के लिए, संचार व्यवस्था के लिए जो ज़मीन के नीचे बिछाई जाती हैं केबल, वो यहाँ पर वेस्ट बंगाल में एच सी एल जो प्राइवेट फैक्ट्री है वहाँ पर बन रही हैं। और ये है गैस टरबाइन।
गैस टरबाइन का मतलब है कि नेचुरल गैस से चलने वाला एक ऐसा संयंत्र है जिसके अंदर बिजली पैदा होती है जो गैस से चलता है, उसको घुमाने के लिए गैस का इस्तेमाल होता है। ऐसी टरबाइन जो है, ऐसी बिजली से, ऐसे पानी से भी चल सकती है और पवन चक्की से भी चल सकती है। तो इसकी जो असेंबली है जो B H L L Bharat heavy electrical limited Hyderabad में है। Industry pollution and environmental degradation, तो यहाँ पर इंडस्ट्री तो लगती है बहुत ज़्यादा, पर उसके साथ में इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, डेवलपमेंट भी होती है, विकास भी होता है, तो उसमें पोल्यूशन भी बनता है लैंड का, वाटर, पानी का और हवा का, नॉइज़ का। Resulting degradation of the environment, जिससे पर्यावरण जो होता है वो विनष्ट होता है, ख़त्म होता है, ख़राब होता है। That they have cause, उनके कारण होता है। Can not be overlooked, उसको हम ऐसे ही नहीं देख सकते, उसके बारे में हमें कोई ना कोई उपाय ऐसे करने चाहिए जिससे पोल्यूशन कम से कम हो। Industries are responsible for four types of pollution. तो जो इंडस्ट्रीज़ हैं उससे चार तरह का पोल्यूशन होता है, जो एयर का, हवा का, पानी का, लैंड का, नॉइज़ का। The polluting industries also include thermal power plant. तो जो इसमें हवा, थर्मल पावर प्लांट जो है वो भी इसमें आते हैं। Air pollution is caused by the presence of high proportion of undesirable gases. तो उसमें हवा में ऐसी अनिच्छित गैसेज आ जाती हैं जिससे सांस की तकलीफ़ें और रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स होते हैं, such as sulphur dioxide and carbon monoxide. तो जब हम कोयले से थर्मल पावर प्लांट चलाते हैं, यानी कि कोयले को हम पानी को गर्म करने करके भाप बनाने के लिए यूज़ करते हैं और उस भाप से हम टरबाइन घुमाते हैं, तो वहाँ पर ये वाली gases sulphur dioxide, carbon monoxide बहुत ज़्यादा हार्मफुल गैसेस होती हैं जिससे एयर पोल्यूशन होता है। उसके साथ में एयर बॉर्न पार्टिकल्स होते हैं, material contain both solid and liquid particles like dust, sprays, mist and smoke. उसमें धुआं होता है, धूल होती है, जहाँ मिस्ट की स्प्रे होती है, तो वो सारा हमारे पर्यावरण को गंदा करता है। Smoke is emitted by the chemical and paper factories. तो जो केमिकल्स की फैक्ट्री हैं या कागज़ बनाने वाली फैक्ट्रीज हैं, वहाँ से बहुत सारा धुआं निकलता है। ये पानी को भी गंदा करते हैं। ब्रिक किलन होते हैं, भट्टे ईंटों के, जहाँ पर ईंटें बनती हैं, तो ईंटों को वहाँ पर टायर जलाए जाते हैं, जब दूसरा चीज़ें जलाई जाती हैं, ऊपर चिमनी रखते हैं ऊपर को, तो जिससे बहुत ज़्यादा वो होता है। रिफाइनरीज रिफाइनरीज होती हैं जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को अलग अलग करती हैं, जैसे मिट्टी का तेल, डीजल, पेट्रोल, वो सारी चीज़ों को अलग करने के लिए रिफाइनरीज में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को गर्म किया जाता है, उसकी गैस बनाई जाती है, एंड स्मेल्टिंग प्लांट्स ऐसे होते हैं जहाँ पर धातुओं को पिघलाया जाता है। And burning of fossil fuels, कोयला जलाते हैं या गैस जलाते हैं तो ये छोटी फैक्ट्रियों में भी होता है, जहाँ से हम पोल्यूशन के नॉर्म्स जो हैं उनको भूल जाते हैं। Toxic gas leaks can be very hazardous if with long term effects. तो अलग अलग जहरीली गैसों का निकलना जो है वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है और लॉन्ग टर्म उसके बहुत ज़्यादा देर तक रहने वाले असर होते हैं। Are you aware of Bhopal gas tragedy that occurred? तो उससे एक अमेरिका की एक कंपनी थी, यहाँ पर वो एक मिक गैस बनाते थे, तो उस वो गैस लीक होने से वहाँ पर तीन चार हज़ार लोग एक 1984 में मर गए थे। भोपाल गैस एजेंसी है, वहाँ पर उन लोगों को अभी तक इंसाफ नहीं मिला। तो एयर पोल्यूटेंट्स जो हैं वो वो इसको ह्यूमन हेल्थ को बहुत बुरी तरह प्रभावित करते हैं, तो एनिमल्स, प्लांट्स और बिल्डिंग्स को भी, तो एटमॉस्फेयर एज वेल। तो यहाँ तक हम पढ़ेंगे, यहाँ आगे वो है एयर पोल्यूशन हो गया और वाटर पोल्यूशन है उसके बाद में आगे।